हेलो फ्रेंड्स, मैं विजय लक्ष्मी। आज मैं बना रही हूँ दही चावल बनाऊँगी, लेकिन एक में तड़का लगाना है और दूसरे में ऐसे ही सिंपल बिना तड़का वाला है। जो बिना तड़का वाला है मैंने उसमें फ्रिज का, वो चावल में फ्रिज का पानी डाल के उसको रखी हूँ। और ये बॉयल चावल है, चावल मैंने पहले से ही बॉयल करके ठंडा करके रखी हूँ। ये दो कटोरी में मैंने दही ले रखी हूँ। और ये तड़के में यूज करने के लिए थोड़ा सा कड़ी पत्ता, रेड मिर्ची दो और थोड़ा सा सरसों और थोड़ा सा जीरा का साबुत वाला मैंने ले रखी हूँ। ये मुझे तड़के के लिए यूज करना है। और ये थोड़ा सा खीरा है, मैंने कटिंग करके ले रखी हूँ। ये थोड़ा सा ग्रीन मिर्ची है, हरा मिर्ची, और ये थोड़ा सा अदरक है, लेकिन ये तीखा वाला अदरक नहीं है, ये जो खट्टा लगता है जो अदरक है वही है, जो दही में डालने से बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। नींबू है और ये थोड़ा सा खीरा मैंने ये जो बिना तड़का वाला जो दही चावल बनाऊंगी उसमें डालना है। और ये थोड़ा सा पुदीना का पत्ता है और एक हरी मिर्ची है। अभी क्या करना है ना, जो तड़के के लिए मैंने जो ले, ले रखी हूँ, इससे पहले मैं अभी तड़का बना के लेके आ रही हूँ, क्योंकि इसमें दही में जो हम तड़का यूज करेंगे वो गरम उसमें नहीं डाला जाएगा, थोड़ा सा उसको ठंडा करके फिर बाद में वो दही चावल जो बनाएंगे हम उसमें डालना है। इसलिए पहले इसे मैं तड़का लगा के थोड़ा देर उसको ठंडा करने के लिए छोड़। पहले मैं क्या करूँगी ना, पहले जो मैं तड़का वाला दही चावल बनाना है वो बना रही हूँ। तड़का वाला दही चावल बनाने के लिए मैंने ये एक कटोरी चावल ले रखी हूँ। उसको पहले से ही मैंने उसको बॉईल करके अच्छा से ठंडा करके रखी हूँ। इसमें एक कटोरी दही डालना है। उसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे, थोड़ा सा ये वाइट वाला नमक डालेंगे और ये थोड़ा सा जो हमारा ब्लैक सॉल्ट आता है वो थोड़ा सा डालेंगे। थोड़ा सा उसके ऊपर हरी मिर्ची डालेंगे और ये जो कटा हुआ अदरक रखी थी वो अदरक थोड़ा सा डालना है।
अभी ये जो खीरा को मैंने कटिंग करके रखी थी उसको डालना है। बस हल्का सा थोड़ा सा डालना है, ज़्यादा नहीं। उसके ऊपर ये मैंने तड़का को अभी मैंने ठंडा कर बना के फिर इसको ठंडा करने के लिए छोड़ दी थी। अभी ये ठंडा हो गया है, उसको डालना है। हो गया है। अभी इसको अच्छा से मिक्स करना है। मिक्स कर देने से हमारा बन के रेडी हो जाएगा हमारा तड़का वाला दही चावल। बहुत ज़्यादा सिंपल है और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है। गर्मी में ये दही चावल बहुत अच्छा लगता है खाने के लिए, इसीलिए ये दही चावल जो है एक बार ज़रूर बनाना है और इसे ज़रूर से खाना है। ये बहुत अच्छा है, शरीर के लिए भी अच्छा है और हमारे जो अभी इतना गर्मी हो रहा है, गर्मी में हमें तेल और मसाला थोड़ा कम यूज करना चाहिए और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है और बहुत ज़्यादा ये चटपटा भी है, बहुत अच्छा लगेगा इसे हम अगर बना के खाएंगे तो। अभी ये बन गया हमारा तड़का वाला दही चावल, इसे साइड कर देते हैं। अभी ये हो गया हमारा बिना तड़का वाला जो हम दही चावल बनाएंगे। इसमें कोई तड़का नहीं लगेगा, इसमें सब चीज़ बस ऐसे ही डाल के इसको खाया जाएगा। ऐसे ही ये हम मतलब उड़ीसा में तड़का वाला दही चावल के लिए दही को पहले थोड़ा सा ये मैंने एक कटोरी दही ले रखी हूँ। ये दही को ये ग्राइंडर करने के लिए जार में मैंने डाल दी हूँ। इसमें ये जो एक हरी मिर्ची डालना है, ज़्यादा नहीं, और थोड़ा सा पुदीना का पत्ता, इसे हमें ग्राइंडिंग करना है। और इसमें क्या करेंगे ना, हल्का सा इसमें नमक भी डाल देंगे। और ये जो कटिंग करके रखे थे अदरक है, वो अदरक को थोड़ा सा डालेंगे। इसे अभी अच्छा से ग्राइंडिंग करके डालना है। बिना तड़का वाला दही चावल बनाने के लिए मैंने ये पहले तो बता रखी हूँ कि मैंने बॉयल चावल को ठंडा पानी मैंने उसमें फ्रिज का पानी डाल रखी हूँ और पूरा ठंडा है। अभी क्या करना है ना, उसमें हल्का सा वाइट नमक डालना है चावल में और थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट डालना है। ब्लैक सॉल्ट कम ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। और उसमें क्या करेंगे, ये जो मैंने अभी ग्राइंडिंग करके लेके आई जो दही और थोड़ा सा पुदीना का पत्ता, एक हरा मिर्ची और थोड़ा सा अदरक, उसे डालना है।
अभी इसे अच्छा से मिक्स करना है। अभी इसके ऊपर हमें नमक तो मैंने पहले से ही डाल रखी हूँ चावल में, ये हो गया है। अभी नमक डालने का और ज़रूरत नहीं है। अभी ये बन गया है, इसे और तड़का लगाने का ज़रूरत नहीं है। अभी क्या करेंगे, अगर प्याज पसंद है तो प्याज तुरंत काट के उसके ऊपर डालना है और दो पीस लेमन डालना है। खाते टाइम उसको निचोड़ना है, फिर उसमें फेंक देना है। फिर ये थोड़ा सा ये पुदीना का पत्ता है और ये थोड़ा सा हरी मिर्ची डालना है। और खीरा तो सभी को पसंद होता है, थोड़ा सा इसके ऊपर ऐसे खीरा डाल देना है। बन गया है ये बिना तड़के वाला दही चावल। इसके ऊपर अगर और ज़्यादा हरी मिर्ची चाहिए तो इसके ऊपर और एक दो हरी मिर्ची भी हम डाल सकते हैं अपने मर्जी पे। ये हो गया है बिना तड़का वाला दही चावल और ये हो गया है तड़का वाला दही चावल। दोनों बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। जिसको तड़का वाला नहीं पसंद है, ऐसे ही ठंडा में मतलब जब गर्मी लगता है तो हम तुरंत ही ऐसे बिना तड़का वाला दही चावल बना के हम तुरंत सर्व भी कर सकते हैं, खुद भी खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनता है और चटपटा भी बनता है। अभी ये दोनों दही चावल बन के रेडी हो गया है। हेलो फ्रेंड्स, मैं विजय लक्ष्मी स्वागत करती हूँ मेरी channel Vijayalaxmi's home kitchen channel पर। आज मैं दही चावल बना रखी हूँ। दही चावल ऐसे तो सिंपल आइटम है और सभी को पसंद भी आता है। और ये जो खूब गर्मी हो रहा है, गर्मी में हमें दही चावल खाने में बहुत ज़्यादा मज़ा भी लगता है और टेस्टी भी लगता है। इसीलिए मैंने ये दही चावल बना रखी हूँ, लेकिन एक तड़का वाला दही चावल बना रखी हूँ और एक बिना तड़का वाला दही चावल है। तड़का वाला दही चावल तो अच्छा लगता ही है और बिना तड़का वाला जो दही चावल है वो उससे भी ज़्यादा अच्छा लगता है। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, चटपटा लगता है और गर्मियों में यह हमारे शरीर को बहुत ठंडक भी पहुंचाता है और हमें बहुत अच्छा भी लगता है इसको खाने में।
इसीलिए मेरा ये जो वीडियो है लास्ट तक देखना है, एक बार ज़रूर बनाना है, बताना है कि कैसा बना है, मेरा जो रेसिपी है वो कैसा बना है। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना है। साइड में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना है ताकि मेरा न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप सबके पास बहुत जल्दी पहुंच पाए। तो अभी मैं बनाने जा रही हूँ दो प्रकार की दही चावल।